आज जिस वर्डप्रेस के सूपर हीरो से हम आपको मिलवाएंगे उन्होंने इंटरनेट की दुनिया में एक तहल का मचा दिये एक नहीं काफी तहल के मचा दिये उन्होंने और हम आपको उनसे मिलवाने जा रहे हैं ताकि आप उनसे सीख सकें कि कैसे वर्डप्रेस यूज करके उन्होंने अपनी जिन्दगी बदल दी WordPress क्या है? WordPress is just a tool. It's an opportunity to change your life. और WordPress के superheroes कौन है? WordPress के superheroes are people who have changed their life or they have changed the life of people around them या उन्होंने society को किसी तरह से benefit पुँचाया. ये वो लोग हैं जिनने WordPress को सिर्फ एक tool की तरह नहीं use किया. they used WordPress to change humanity and society in small but great ways. और हमारा मकसद आपको इन superheroes से मिलवाने का है ताकि आप इन से सीख सकें. Learning happens when both parties think. बोथ parties से मुराद है कि हम जो आपको सिखा रहे हैं but at the same time you, our audience, our viewers, our listeners, our learners, जो के हमारे साथ एक connected way में सीख रहे हैं. So, आज जिस शक्सियत से में आपको मिलवाने जारा हम, not only did he sell a website online for more than $100,000 but he started a website जो के government को चेक में रखती है. This is a powerful guy that I'm talking about. I would like to welcome and I'm very pleased to welcome a very old friend for this segment, Salwaan Saeed. Assalamualaikum Saeed, thank you so much for inviting. Assalamualaikum. Salwaan, हमारी audience उतावली हुई जा रही है, they really want to know के आपने ऐसा क्या किया जिसकी विड़ा से आपने लोगों की जिंदगी बदली. But before you answer that, I want you to take some time and reflect on your story. Because our stories make us humans. ये हमारी stories की विड़ा से है, हमारी कहानियों की विड़ा से है. कि आज हम as humans exist करते हैं. So, वहाँ पर जो लोग बैठे देख रहे हैं, वो चाहते हैं कि एक दिन उनकी कहानी लोगों को inspire करें और लोगों की जिंदगी को बदले. तो आपसे मैं जानना चाहरा हूँ, कि आपकी कहानी कै, कैसे आपकी कहानी ने आपकी जिंदगी और बाकी लोगों की जिंदगी को बदला? Thank you for asking the question, Saad, मुझे थोड़ा शक्ता है कि आपके सवाल पूछेंगे तो मैंने आइसे परे तो रिसरच किया कि जो मेरे ओडियन्स है, जिसको हम यसकारी ने सनाएंगे, वो कौन सी ओडियन्स है और मैंने काफी रिलेट किया उन लोगों से यह ओडियन्स वही ओडियन्स है जो मैं एक दिन था, मुझे इंग्लिश तक नहीं आती थी वेबसाइट बनाना तो बहुत दूर की बात है वेबसाइट को बनाने के लिए वो कोडिंग लैंग्विज समझना तो बहुत दूर की बात है इसलिए मैं समझता हूँ कि मेरी स्टोरी इसे बहुत लोग रिलेट करते हैं बहुत इंस्पायर होते हैं क्योंकि मैं अपने उस कमफर्ट जोन से बाहर निकल के मैं इसन्दगी के साथ एक्सपेरिमेंट किये जिसकी वैसे मैं आज वहां खड़ा हूँ जिसकी वैसे मुझे आपने यहां इन्वाइट किया और मुझे सुपर हीरो का एक ख़ताब दिया तो मेरे स्टोरी स्टार्ट होती है 2010 में जब मैंने एक वैबसाइट बनाई थी सल्मानसाइदसमफिंग.wordpress.com पर जहां मैं शाहिरी लिखता था वो शाहिरी के बहुत शौक था लेकिन फिर मुझे पता चला कि एक लरका है जो ऑनलाइन पैसे कमाता है और वो और कोई नहीं बट आप खुद है तो मेरी इंस्परेशन साथ भाई थे जिनको देख के मैंने का अच्छा ऑनलाइन पैसे कमाई जा सकते हैं और जो प्लैटफॉर्म यह यूज कर रहे थे वो वो वर्डप्रस था तो मैंने फिर वर्डप्रस को एक्स्प्लोर किया लेकिन मुझे कोडिंग नहीं आदी थी मैं एक अकांटनसी का ग्रेजवेट हूँ मैं चार्ड़ अकांटन्ट हूँ पड़ा है ना मैंने को प्रोग्रामिंग लेंविज सीखी है तो मैंने वर्डप्रस को एक्स्प्लोर करना शुरू किया कि मेरे बहुत मुश्किल होगा तो बाद में मिझे जानने को मिला कि नहीं कोई भी लड़का जो Facebook यूज कर सकता है Twitter यूज कर सकता है वर्डप्रस पे अपना वेंचर बना सकता है website तो बहुत छोटी बात है and that's when I started my own website called technileaks.com क्योंकि आपका website भी technology पे बेस था the story went on और मुझे पता लगा के मेरा शौक जादा photography से है तो मैंने photography की website बनाई and उसके बाद मुझे पता लगा के बहुत सारी traffic आपके website पर social media से आती है जहां pictures का content काफी अच्छा काम करता है तो pictures content पे मैंने देखा के funny memes काफी मशूर जा रहे थे and आपने website का नाम लिया website थी gagism जह हमने बनाई थी जिस पर जिस पर traffic काफी आती थे social media से तो आप वो लरका जिसको English भी नहीं आती थी जिसने 6 महीने लगा के 100 डॉलर बनाए थे एक technology के website में लेकिन बात में मैंने सीखा कि जिस चीज में तुमारा शौक हो उसको ज्यादा अचा तरीके से आप कर सकते हैं उसमें quality work पुट इन कर सकते हैं तो जो मेरी 5000 डॉलर्स आज किल के जमाने में कितने पैसे होते हैं एक करोड से उपर बनते हैं इस साल की उमर में बहुत बड़ी बात थी तो वही माबाप जो थोड़े से कत्राते थे क्या कर रहे हैं जो शायद हमारी और्डियन्स को आज कहते होंग कि उनके पैरेंट्स वह बात में खुश थे कि online media is also a very reliable source of earning तो खेर मैं फ़रो सारा पैसा दुबई ले गया था मैंनो वहाँ पर कंपनी खोली थी जहां interesting बात यह है कि हम लोग specialized थे wordpress वे website बनाने में तो कोई भी अगर आकर हमें अपनी company को बनाने को बोलता था हम सम्हाव figure out कर ले थे कि वही चीज़ वर्ट्रेस पे बन सकती है हम कोई जरूवत नहीं कोई extensive software यूज करने की for example code igniter or site core जहां वो लोग लाखोर रुपे देते हैं हम वही काम उनको सस्ते कर कर देते वर्ट्रेस तूल and उसमे इतने सारे plugins आप यूज करके उनको पॉड़र बना के दे सकते हैं जबर्दस्त and it's so inspirational to have people like Salman as part of this segment जिन्होंने ना सिफ पैसे बनाई जिन्होंने ना सिफ अपनी जिंदगी बदली और अपने साथ लोगों की भी जिंदगी बदली वैसे तो मैं आपसे खान मीटर के बारे में बाद भाद में पूछूंगा बढ़ क्या आप यहां पे बताना चाहेंगे हमारी एककोईटन्स को कि खान मीटर जो कि आपके लेटस्ट वेंचिर है यह क्या है खान मीटर असल में मैंने यह realize कि हमारी जो अवाम है वो हुकुमत को vote देती है लेकिन वो देखती नहीं कि हुकुमत ने हमसे वादे कौन से किये थे तो बस मैं एक इस तरह का टूल बनाया चाहता था जिस पे लोग को पता लगे कि जो हुकुमत ने हमसे वादे किये हैं कि अवादे कि यहां चाहिए ने हमारी जो पर फोकस कर रही है आजकर जिसका शूर बहुत सार लोग को नहीं होता अब इंटरस्टिंग बात यह है कि एक ऐसी वेबसाइट बनाना जहां वादों को डालना पर उसको ट्रैक करना और उस पर काउंटर भी लगाना डेस का यह सु पसंद आया वाइडिया मुझे काफी हमारे हुकोमत के लोगों ने भी और अवाम ने भी सराहा कि उनको नहीं पता था कि वादे कौन से है तो मैंने उनकी हेल्प के उनको इस वादों के बारे में बताने में जबर्दस जिस तरह के सलमान ने आपको बताया है कि WordPress is a tool for everyone एक तूल है जो के ना सिर्फ कोई business website बनाने के लिए यूज हो सकता है वाट यह एक ऐसा टूल है जो के transparency और accountability के लिए भी यूज हो सकता है बट इसके साथ-साथ हम और चीज़ों के बारे में बात करेंगे लेकिन मैं सलमान से एक question पूछने काफी अरसे से चाहता हूँ वो यह क सलमान अपने daily workflow में आप wordpress कहां कहां use करते हैं जरा आपने बताया आपको photography का शौक था तो आप उधर move कर गए मुझे पता है साथ-साथ आपको photos लेने का photoshoots का बड़ा शौक है और आपने बीच में एक दुबई में जाके website start की जिसर आपको influencer आप बहां के बन गए and you used to be called for events आपको events पर बुलाया जाता था इसके बारे में जरा हमारी audience को बताएं कि influencer marketing क्या होती है wordpress को use करते वे आप influencer कैसे बन सकते हैं so first I will tell you the things that are very hot on the profile Porsche पूशा ने जर्मनी इन्वाइट किया जहां पर पूशा यहां पर गाड़ियां बनती हैं Stoogart में so now you can relate to that girl who didn't speak English again and then I went to Porsche's invitation and I went to the car and I went to the city where it is it was a different feeling I have a lot of fashion brands in Milan fashion week and Paris fashion week पर लेके गए हैं मैं चार पांच निन पहले लाकॉस्ट के लाकॉस्ट के ब्राइंड है उनकी घड़ी के लाउंच इवेंट था तो मुझे पाकिस्तान से business class में लेकर गए पैरिस तो जब भी मुझे कोई पूचता है कि यह कहां से आया पहले तो मेरे पास जब entrepreneurial का होता था लेकर अब ही मुझे ख्याल है कि वो सब कुछ WordPress की वजा से था वो जब वेबसाइट मैंने बनाई जिस पर मैं सारा content लिखता हूँ उन companies के लिए वो WordPress पे बेस्ट है Saluhi.com is on WordPress उसके इलावा मैं e-commerce venture चलाता हूँ जहां हम लोग उनीक modern अंदाज में पिशावरी खेड़ी को डिजाइन करके बेचते हैं और वो e-commerce वेबसाइट भी WordPress पे बेस्ट है जब लोग e-commerce का नाम सुनते हैं लोग के दमाग में different थोड़ से complex CMA softwares आते हैं लेकिन वो WordPress पे आप कर सकते हैं there is a plugin for that called WooCommerce I have always been on WordPress मैं आज तक कोई कोडर हायर नहीं किया और ना मैंने खुद कोडिंग सीखी है ना मैं एक CS student हूँ मैंने वह सब कुछ WordPress पे बनाया because it's very easy to use आपकोई कोडिंग लेंगविज सिखने जरूथ नहीं है just need to be able to customize stuff जिसके लिए आपको computer भी use करना आए तो आपको कर सकते है so everything that I have is based on WordPress influencer marketing जो सवाल था आपका उसमें यही है कि आप जो भी website बनाते हैं WordPress पे आप एक influencer बन सकते हैं आपको सरफ WordPress website बनानी है जिस चीज के बारे में आपको shock है आपने उस चीज के बारे में content डालना शूरू करना है for example मुझे shock था fashion के बारे में so मैंने इस तरह के articles बनाए कि कैसे आप कम से कम खर्च करके अच्छे से अच्छा दिख सकते हैं because majority of the time जो हम लोगों ने अच्छे कपड़े पैनने होते हैं जो आके इसके fashion sense को अच्छा पसंद करती है इसको पढ़ती है then इस तरह के fashion brands आपके आपके साथ affiliate होंगे और आपको वो पे करेंगे कि आप content लिखे वही content जो आप normally लिखते हैं somehow वो इस fashion brand को बीच में mention करके इसमें सरफ fashion नहीं आप इसमें cooking recipes भी लिख सकते हैं आप इसमें make-up के बारे में tutorials दाल सकते हैं वह आप ब्लॉग पर कर सकते हैं वह आप YouTube पर कर सकते हैं लेकिन WordPress पर आपने YouTube की वीडियों एमबेड भी सकते हैं चुकि गूगल पर सर्च इंजन पर वेबसाइट जादा टॉप पर आती हैं बनिसबते वीडियों So influencer marketing is totally a field जो आप WordPress पर अराम से परसू कर सकते हैं जबर्दस आप एक entrepreneur हैं आप entrepreneur शहीद थे नहीं लेकिन आप entrepreneur बन गए हलात की वज़ा से और अपनी skills की वज़ा से So यह जो हमने concept क्रियेट किया है यहां पर इसको हम कहते हैं three level digital empowerment concept जिसमें या तो इनसान यह skills सीख के freelancer बन सकता है या smart worker बन सकता है या entrepreneur बन सकता है आप हमें बताएं उस audience के लिए उन learners के लिए उन viewers के लिए जो आपको सुन रहे हैं आपको देख रहे हैं कि entrepreneur बनने के लिए क्या-क्या skills है जो हमारे यंग लोगों को चाहिए और कौन-कौन सी वो skills सीख सकते हैं online मेरे खाल से एक entrepreneur बनने के लिए एक successful entrepreneur बनने के लिए talent होना बहुत जरूई है लेकिन मेरे मताबक talent की definition ज़रा different है आप यहां confuse मत हो talent की definition मेरे मताबक the capacity to experience है आप experience करने की capacity अपने आप में लाएं हमारी audience जो है मैं उनको समझता हूँ वो ढरते हैं कुछ भी निया experiment करने से कुछ भी निया experience करने से वो जो डर है उनमें वो है unknown का हम जब भी अंधेरे में चल रहे होते हैं हम अपने mobile के light on करते हैं हमें नहीं पता के रास्ते में पत्थर है या खाई है क्योंकि unknown है वो रास्ता हम light on करके उस रास्ते को known करके चलते हैं लेकिन life में हर जगा आपको light नहीं मिलती आपको experiment करना पड़ेगा आपको दख्यकाने पड़ेंगे और तब जाके आपको पता लेगा कि अच्छा वो जो unknown था वो known में कैसा है and then आपको अपनी abilities का अंदाजा होगा आपको self awareness आईगी जो के बहुत जरूरी है entrepreneur के लिए so मेरे मताबक आप experience करने की capacity को बढ़ाएं आप अपनी life साथ experiments करें जो भी आपका dream है जिस पी field में आप अपने आपको परसू करना चाहते हैं आप उसको अराम से wordpress पर ला सकते हैं content marketing is the best way जिस तरीके से companies अपनी services बेचती है हर company के services बेचने का एक तरीका content marketing होता है और वहां पर वो लोग wordpress को use करते हैं so आप जो भी field परसू करना चाहते हैं आप उसके बाद में content create करना शुरू करें once you start writing about it हमें डर यह है कि क्या पता मेरी recipes किसी को पसंद ना जाए जब तक आप recipes बना कर publish नहीं करेंगे और जब तक किसी का feedback आपको नहीं मिलेगा जो कि आपको डर है कि बुरा हो कि आपको खान मीटर का खयाल या idea कैसे आया because a lot of our learners here जो कि एक दूसरे से मिलते रहते हैं सीखते रहते हैं वो डरते हैं नए ideas try करने के लिए How do you get your ideas? इसका basic, बहुत simple answer है मैं इसी पाकिस्तान में रहता हूँ मैं इसी दुनिया में रहता हूँ जिस चीज की मुझे जरुवत है उस चीज की सब को जरुवत है और मुझे ऐसी चीज की जरुवत फील हुई मेरा दिल किया कि मैं जानो कि मेरे हुकूमत जो अभी आई है इनका plan क्या है कि किस top segments पे लोग काम करेंगे जब मुझे ख्याल हुआ कि मुझे नहीं पता उन चीजों का तो ये बहुत हाई chances है कि बहुत सारे लोग को नहीं पता उन चीजों का मैंने इसलिए confidently वो टूल बनाया कि मुझे पता था कि मेरी तरह और भी audience है जिनको उस तरह के वादों का का solution निकाले और उस पर idea बनाकर अपना venture अपना product अपनी website अपनी company खड़ी कर लें बिस आपको उसमें problem आई और problem बहुत सारे लोग को आईगी and that is your idea which you can convert into your company using wordpress Zabardas Salman I would like to kind of end this but with your final suggestions and advice to those young people who are watching us and to those young people what is your advice for them? I think there is only one specific simple sentence which you should focus on everyone get out of your comfort zone that's not where you are going to get success Zabardas thank you Salman for joining us most welcome and I think what you are meeting with superheroes here they will change your life because they have changed their own life let's try to learn and let's try to grow together to make Pakistan number one in the global digital economy you you